जय श्री कृष्णा। आज मैं बनाऊंगी शिमला मिर्च भरवा माइक्रोवेव में। इसमें बिल्कुल घी या तेल कुछ नहीं डलेगा। तो इसके लिए हमने लिए हैं ये पाँच छः मीडियम साइज़ की शिमला मिर्च, तीन ये उबले हुए आलू लिए हैं। ये आलू भी हमने छः मिनट लगा लगी माइक्रोवेव में उबाले हैं। मीडियम साइज़ का प्याज, आधा नींबू, छोटा सा टुकड़ा एक इंच का अदरक का और एक हरी मिर्च। और इसमें मसाले हम डालेंगे। एक चम्मच नमक है, आप अपने स्वाद के अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। एक चम्मच धनिया है, आधा चम्मच मिर्ची है, थोड़ा सा गर्म मसाला और ये दालचीनी है। आधा चम्मच हमने जीरा कुटा हुआ लिया है और आधा चम्मच सौंफ है। थोड़ी सी हमने लिए दालचीनी, आम के अचार का मसाले का इसमें टेस्ट हो जाएगा। आधा चम्मच हमने लिए खटाई और आधा चम्मच हमने लिए हल्दी पाउडर। अब हम इन आलू को छील लेंगे और मैश करके सारे मसाले मिलाकर शिमला मिर्च में भर के माइक्रोवेव में रख देंगे। प्याज, अदरक, हरी मिर्च को हमने काट लिया है। इसी में हम मेथी, ये सौंफ पाउडर डाल देंगे और ये जीरा पाउडर डाल देंगे और ये कलौंजी डाल देंगे और इनको मिला के माइक्रोवेव में दो मिनट के लिए रख देंगे। ये हमारे अदरक प्याज सब नरम हो जाएंगे और इतनी देर में हम आलू को मैश करेंगे। ये हमारी दो मिनट हो गई हैं और ये हमारे प्याज और अदरक सब भुन गया है। आलू हमने मैशर से मैश कर लिए हैं। मैशर से ये बड़े अच्छे से मैश हो गए हैं। अब ये ये हमारे अदरक और प्याज, मिर्च सब अच्छे से भुन गए हैं। इनको हम आलू में डाल देंगे। और सारे मसाले भी डाल देंगे हम। नमक, हल्दी पाउडर, ये खटाई, धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, गर्म मसाला और ये दालचीनी, इन सबको हम मिला लेंगे। साथ में हम नींबू का रस भी निचोड़ देंगे। इसमें हम ये नींबू का बीज हमने निकाल लिए हैं नींबू के, और ये हम नींबू का रस निचोड़ देंगे।
इस सबको मिला के हम शिमला मिर्च में भर लेंगे। ये हमारा मसाला बिल्कुल तैयार हो गया है, सब चीज़ें इसमें अच्छे से मिल गई हैं। और अब हम इनको, इस मसाले को शिमला मिर्च में भर देंगे। जितना मसाला इनमें आएगा उतना इनमें इनमें दबा दबा के इसमें हमने भर देंगे। थोड़ी सी जगह ऐसे खाली छोड़ देंगे इतनी सी, क्योंकि बाद में गर्म होने पे ये मिर्ची का मसाला इसमें से बाहर निकलेगा। ऐसे ही हम सारी मिर्च भर लेंगे और माइक्रोवेव के अंदर रख देंगे, बाउल में रख के ढक्कन लगा के रख देंगे हम। मिर्चों को हमने चक्कू से ऐसे इसका ये काट के खोखला कर लिया था। सारी मिर्चों को हमने ऐसे बीच में से इसका ये निकाल के जगह बना ली थी और हमने इनके अंदर ये आलू भर दिया सब में। हमारी सारी मिर्चें भर गई हैं आलू मसाले से। अब हम इनको माइक्रोवेव में छः मिनट के लिए कुक होने के लिए रख देंगे। छः मिनट में तैयार हो जाएंगी। अगर थोड़ी कमी रहेगी तो हम एक मिनट फिर दोबारा दे भी सकते हैं। और अगर हमें जल्दी ना हो तो थोड़ी थोड़ी माइक्रोवेव में अगर हम इन्हें रहने दें तो थोड़ी देर में गर्मी से ये अपने आप ही खाने के जैसी तैयार हो जाती है। ये हमने माइक्रोवेव के बाउल में सबको ऐसे फिट कर दिया है और हम ये माइक्रोवेव में रख देंगे। हम इनको बिना प्लेट लगाए डाल रखेंगे, नहीं तो पानी पानी छोड़ देती हैं। इसमें हमें टाइम तो थोड़ा ज़्यादा देना पड़ेगा, एक बार हम छः मिनट देंगे। ये हमारी छः मिनट हो गई हैं। हम सब्ज़ी को निकाल कर देखेंगे। ये हमारी सब्ज़ी बन गई है। ये बिल्कुल हमारी सब्ज़ी बन गई है। इसमें एक मिर्च, दो मिर्चें हमें इसमें कम लग रही हैं, तो इसको में से हमने ये दो मिर्चें हम निकाल लेंगे और दो मिनट का टाइम हम फिर दे देंगे। दो मिर्चें हमारी बिल्कुल हो गई हैं। जो मोटी मिर्चें थी वो मिर्चें हमारी थोड़ी कम हुई हैं, तो हम दो मिनट का टाइम इसको फिर से दे देंगे। बिल्कुल पानी नहीं छोड़ा इन मिर्चों ने।
ये हमारी और दो मिनट हो गई हैं और शिमला मिर्च हमारी बिल्कुल बन के तैयार हो गई है। इनकी रंगत बने हुए वाली आ गई है। माइक्रोवेव को हम बंद कर देंगे। ये हमारी शिमला मिर्च बनके बिल्कुल तैयार हो गई है माइक्रोवेव में। इसमें घी, तेल कुछ भी नहीं डाला है मैंने। ये अगर आपको ये recipe मेरी माइक्रोवेव में शिमला मिर्च बनाने की अच्छी लगे तो आप ये बनाइए, खाइए, लाइक करें और सब्सक्राइब करें। अपने कमेंट बॉक्स में अपने कमेंट ज़रूर डालिएगा कि आपको ये शिमला मिर्च कैसी लगी। जय श्री कृष्ण।